वरनिवे सरमनिय दर्षयनं मन्दहा सरुचिरान नाम्बुजं पूजितं सुरनरोत्त मेरमुदा धर्मनन्दनमहं विचेंतये ओ मवतारिने स्री स्वामिनारायनाय नमो नमहं श्री सहजानन्दाय नीलकंठाय च नमो नमहं श्री गुरुचर्ण कमले भ्यो नमो नमहं बोलो स्री स्वामिनारायन भगवाननी स्री हरे कृष्ण महराजनी जय स्री घनस्याम महराजनी जय कथा संभलनारा बधाज भकतोंने खूब हैत्ती जय स्री स्वामिनारायन स्री हरी चरित्रा मृत सागर पूर्चोथू तरंग 63 मूँ जे चालू प्रसंग चाली रहो हतो नागड का गाम्थी भगवान श्री हरी विदाईले रहा छे रस्तामा चोर लुटारा डाकूओनो भई छे महराज जयरे भई निवाद करी त्यारे हरी भकतों दुखी थई पोतान रदैमा पड़ेला बद्धा भई निवाद महराज चारे बाजू अlet त्यारे भई भयने भई छे और आज़कता छे कोन-कोनो न्याई करे निर्दोस मान सो चारे बाजू मरी रहा छे लुटाई रहा छे कोईने न्याई मलेवी आसा छे नई राजा एज प्रजानो पोशक प्रजानो सोषक मनी गयो छे बधी जरे वात करी त्यारे भगवान स्रिहरी ये दीव्य संकल्प करियो छे महराजे वात करी ने दिरज राखो भगतो भगवान कोई सारा राजाने मोकल से राजा प्रजाने सुखा पे तोज सुखी थाई सके सुख आपने मेलवा इच्छी ये खरा बद्धी जवस्तु सुख आपीसु तो सुख मलसे दूख आपीसु तो दूख मलसे रोड़ुपर चायला जीये छी कोई ओडखान परिचेह न थी सामे कोई व्यक्ति मले अन्य आपणे खाली व्यक्ति ने आहात जोडिए तो सामेनो मानस पन हात जोडे आपणे सारा मिठा सब्दो कई है तो सामेनो मानस पन नववाणुमा एकाद केस कदाद नेगेटिव निकले कि तमें मिठु बोलों सामे कडवू बोले ये पन कडवू बोले एने असांति आपणे सुख असांति आपणे सामेवाणाने आपता नथि आपणे आपणे आपणाज प्रारभध कर्म मा डिपोजिट करिये छी ए जवस्तो अनेक गणु थे ने पाचु आपणे मलवानूँछे सुखने चाहनारा, प्रेमने चाहनारा, आदरने चाहनारा, सम्मानने चाहनारा आपने बधाये जीवनमा शिखवा जेवुचे महराजे अध्भूत वात करी छे, महराजे म कहे छे एक भगवान सर्व समर्थ चो एक भगवान सर्व सक्तिमान छे, पॉल पड़नो रती रती नो भगवान हिसाव राखे छे अने एक एक जीवने भगवान हिसाब चुकते करवाना छे माटे जीव प्राणी मात्रे अभिमान छोडीने मारी उप्पर कोईक जोनार छे मारा कर्मनो पन हिसाब मागनार छे आम मानीने भगवान थी भईभीत थईने पोत्य जे करवुद जोईए सास्त्र प्रमाणे त्य करवुद जोईए सामेवाडों करे छे के नथी करतो ये विचार्या विना आपणी दस्ता सुराखाचर जेवी जे जोके सुराखाचर तो बहु सारा रमुजी भक्त हता लेकात चरित्र करिए अपने सिखवा मले एकला माटे कि कोई एक बढदले जये तो सुराखाचर बे उपाड़ी आवे बे ले जये तो चार उपाड़ी आवे महराजनू सर्व सकती पणू सर्व करता पणू सर्व नियामक पणू यानी महराज वाद करी ने हवे वाद करे ज्यागर ताके मरजे जोए वरतना सोद्धा सोजन जानना अतेवे सोद्धा ताके मरजे जोए वरतना सोद्धा भगवाननी मरजी जोहिने जे वरतन कले छे सोजन जानना अतीवे सोद्धा येने अत्यंत पवित्र मान समझ्जो भगवाननी मरजी मा रहे छे तेज साचो महान छे भगवाननी आगना पाले छे एज खरेखर महान छे मुर्तिनी वातो करवी ये थियरीकल सब्जेक्ट छे एमा मानस केटलो खरोन केटलो खोटो कोई एनू केलकुलेशन करी सके नई आगना पालवी ये प्रेक्टिकल विसई छे ये विसई एवो छे जग जाहेर छे बद्दाज येमा भहुतिक जगतनी जे मिरणे करी सके आटलू साचू नाटलू खोटू उपासना केटली जेटली आगना पाल येटली उपासना मुर्तिनो महिमा केटलो मुर्तिनी मर्जी समझी सके एटलो मुर्तिनो महिमा साचू भगवाननी मर्जीने समझीने जे वर्तन करे छे ये अती विसुद्ध छे ये स्रेष्ट छे परमेश्वर ने प्रगट मानीने भजवा क्यारे दूर मानीने भजवा नहीं केवी सरस्वाद छे दुरे जनियाने दुरघना छोरे प्रेमी ते जनना प्राण छो जिरे तमे हरे हयाना हार छो भगवानने सर्वत्र छे एटले बद्धी जग्याई छे मानवा एना करता उन ज्याँ छो त्या मारी साथे छे कथा सांबलिये छे ठाकर जीपन कथा सांबले छे कथा करिये छे उन अथी करतो महराजत कथा करे छे वचनामरुद जहिंति ना दिवसे स्रीजी स्वमी प्रवचनमा वाद करी हतीने भगवानना स्वरूपमा मन्नी वृत्ती राखिवी कथनमा कथन साधन छे कथन मा कथन छे पड़ आपड़े आपड़ी दरेक क्रियामा मुरुतिने जोड़ी दिए नावा जये महराज नान करे छे सरस्मजानों साबु लगाविये महराजने नवरावुचु जमिये छे महराज जमिये छेनु जमाडुचु आतलू चेंज करवानुच खाली केकलू बाबुका का कोई वस्तु छोड़वानी खरी आपड़े सुवानू छोड़वानू जम्मा कई एकके छोड़वानू छे तमे जे करो छो एज करो पड़ेमा महराजनी मुर्ती उमेरी दो तो तमारा बद्धा मिंदा एनी आगल एकड़ो लागी गयो तमारू जगतनू काम पण भक्ती बनी गयी भगवानने संभारिने करेली क्रिया एनुज नाम भक्ती भगवानने संभारिया विना करेली क्रिया एनुज नाम कर्म कर्म ये भार रूप छे औने भक्ती ये भावरूप छे कर्म ये जन्ममरंनू कारण छे भक्ती जन्ममरंथी छोड़ाव नारी छे भगवानने दूर नहीं प्रगट मानवा, मारी साथे छे, मारी दरेक क्रियाने जुनारा छे, अंतर यामी छे, अंतर ना नियामक छे आवो जे भगतने भगवानना प्रत्यक्सपणानों निष्चेई छे, ते अक्सर धामाज बेठो छे कोई पन बाबत कहवाई छे, ते समझन मा रही छे, अवे ध्यानती सामबल जो बबुका का, आ बदी वात क्या मा रही छे, सुधारो क्या करवानों छे, सुधारो क्या करवानों छे, बदी वात रही छे, ते समझन मा रही छे, सुधारो क्या करवानों छे, समझन मा, समझन एक अपड़ा विचारो, विचारो मां सामाटे सुधारो करवानो, कोईपन दुन्यानू काम करवा माटे, कोईपन दुन्यानू सारू के खराब, दरेक कार्यानी सरुवात मानसना मन्थी थाई छे, विचार्थी थाई छे, मानसना विचार ए उच्चार बने छे एटले वानीमा आवे छे अने उच्चार एज मानसना आचार बनी जाईची लेक्रिया बने छे उनाइटेड नेसंस ओर्गेनेजेसन ना खथ पत्रमा सवथी पेल्लामा पेल्ली लेवाईली नोंध लखावेलू स्टेटमेंट कयू युद्ध पेल्ला मानसना मनमा सरू थाई छे अने पच्छीज मेदानमा धर्तिव पर सरू थाई छे युद्धने रोकवा माटे सवथी पेल्लामानसना मनमात सरू थेला युद्धने रोकवा पड़से येना माटे सम्, सुहरदभाव, अत्मीता, भाईचारो, समझाण आ बजा पाठीने सिखवाडवा पड़से पृु असे माखलवा आपन बधु क्या रहीू छे? बध्धु क्या रहीू छे? काम क्या रहीू छे? कोध मां रही ौछे? लोब क्या रही चे? बहु ओर हीजब देट्रेंडशानाबेठा होई रूडा रूपड़ात देखाता होई पने एक बगत नुद्यान खाली सोनाना सियासन मा जोई महाराज मा ना होई लोब क्या छे भक्ती पन क्या छे प्रेम पन क्या छे बद्धी बाबत समझन मा रही छे करोडो प्रकार्नी समझन छे करोडो प्रकार्नी आपने वाद करी हती ए समझन ना बे प्रकार छे सवली समझन अने अवली समझन माटे मनने प्रसन राखी ने सवली समझन ना मार्गे चालगू आम तो करोडो प्रकारनी समझण छे पनेना मुख्य बे विभाग छे एक सवली समझण औने बीजी अवली समझण अत्यारनी भासामा कहवू होई तो पोजिटिव थिंकिंग औने नेगेटिव थिंकिंग 1-दरेक बाबतमा अवलुज विचारे छे 1-दरेक बाबतमा सवलुज विचारे छे हजी तमने कई दो मानसिक्ता केटली खतरनाख वस्तु जे एक दुखना प्रसंग मापाण सवलुज विचारी सुखी थाई छे एक्सिडेंट थेयो गाडी टोटाल लोस थेगई नुक्सान मोटू थेगईयो दुखद घटना घटी तो यह असतो होई विचारतो होई कई नी गाडी गई तो गई पन आपने कई नसी थेएं माहराजी केकली मोटी रक्षा करी गाडी तो मलसे एक दुखनी घटी मापाण दुखद घटना मापाण विचारी से सवलु तो परिणामसु आवे छे सुखी थाई छे अने एक मानस अवली समझन वाडो छे नेगेटीव थिंकिंग वाडो छे नेगेटीव एटिट्यूड वाडो छे परिणामसु आवे सारी घटना घटी जोब मली अने सारी जोब मली संतो के भगत बहु सारूतियु चालो तमने जोब मली गई कनादी उस्ती बेटा अरे स्वामी जवादोने वाद मारी जोडेनो मारा करता ओचु भणेलो येने सित्तिरजार नी मलीन मने पचाजार नी मली स्वामी आतो के वो अन्याई मोटो बोलो पच्चास मल्या येनो येनो आनन्य थी बाजू वालानू जोई अन्य येना करता मने 20,000 ओचा छे येनू दूखेनो येतलू मोटो छे दरेक जिग्या आ बे प्रकार नी समझन काम करे छे सत्संग मापण एक हरी भगत येवा छे संत ने कड़वा सब्द कई दी था जोईता खाचर नी वाद छे कारियान ये गामना राजा हता गाम्मा भवाया रंबा माटे आयवा गामना मानसो राजा तरीके गामना मुटा मानस तरीके आमंत्र ना पपायवा भगतितो घसीने ना पड़ी अत्ती आग्रह केरो तमारे आवूज पड़ से तमैं आवीन जता रे जो अमारे कारिय शरू करिणे जता रे जो गामना राजा तरीके एक जवाबदार व्यक्ति तरीके प्रथम नागरीक तरीके इच्छा नव हुवा छता महराद नी आगना ना छे एकले इच्छा नथी गामना मानसुनू मन राखवा माटे भवाया सरू छता पेला गयान पाछावता रिया पन दरेक गाम मा केव होई पुनम्या वचावई 14 जाजावई आने आ 14 जाजावदा भेगात्यान वातो उपाडी बराबर लो जोयो मोटो भगत पेली लाइन मा बेसे स्री जी महराद ना चार आथेना माथा उपर संतो जारे होई तो जोयतो जोयतो करे जोयलो आने संतो पासे वातावी कि स्वामी जायनू कई खबर पड़ी कई बोव बोलता नी जोयता खाचर नुसारू नकर तमारू खराब देखा से पन हूँ थिये हो स्वामी भवाया जोवा गया ये तो संतो ने दुख थाई हो एक नाना संत येनो तो अत्ती दुख थाई हो ये समयना संतो आब दी धर्मबाबत मा छूट चाट जे करेने सही नोता लेता अत्यार अमने पन दुख थाई येटले नाना संत उग्र बनी गया और ये बार बेठा आसे ने एमा जोहिता बापु दर्शन करवाएवा राजा हाता आखा गामना राजा दर्शन करवावे अने पेला संत उग्र थे गया अरे जोहिता बाप उसु मोडूलेन मंदीर आवोचो भवाया जुआ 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 माबाप माफ कर जो कईक भूल थे होई तो राजी रे जुआ अमने मंदीर मावानी ना सुकाम पाड़ो जुआ पेला साधुआ काठलो जायलो धक्को मायरो दूर करी दिदा निकळो मंदीर निवार तो पन हाथ जोडे माफी मागे कौन छे गामना राजा जे कारणसुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ जोवत शुखोटूगी दू। जगत मा आने पोजीटिव थिंकिंग और नेगीटिव थिंकिंग केहवाई। सास्त्रनी द्रश्टी आने सवळू लेवानू अवळू लेवानू येवू केहवाई। आपड़ा सत्संग ने वचनामृत नी भासा मा इने गुणग्राही स्वभाव औने अवगुणग्राही स्वभाव केवाई। 2072 वचनामृत मा स्रीजी महराजे 166 वकत केटली वार। 166 वकत एकज वाद करी के भगवान नो भकत एज छे चे बीजानो अवगुण लेतो न थी। केटली सरस महराज वाद करे जो सांपड़ जो हो। सुलट में नहीं है भय कबू उलट में भय है अपार उलट सुगम इहां लगत है अंत्यन दुख को पार। सुलट में नहीं है भय कबू सवलु समझवामा कोई भय न थी। एटले कोई नुक्सान न थी। कोई नुक्सान न थी। सुरस ममा कोई नुक्सान खरू। इतिहस मां मोटा मोटा तुकाराम जी महराज गधेडा उपर बेशायरा उंडन करी नाक्यों रिंगणानों आहर पेराव तो हसता था बोलो। आपने फूल नुक्सान पेराव तो ही दुखी केम बाजो वालन मोटा पेराव मने नानो पेराव तो बी जी वार स्वामी एने मोटा पेराव नाने नानो पेराव तो ही दुखी केम तीजो नंबर आपनों लाग्यो, मारा पेला बेने पेरेवा, तीजी योगत स्वामे हो थी पेला येने पेरावे, तो क्या अवे स्वामे पेरा अपना अटला बदे किदू पछी पेरावने मारू हारू लो, गणा मानस अवली समझन वाला एवा छे, और 21 मी सदी मा अपेक्स साथी जीवनारा मानसो मुट्टा भागना आ विचार वाला छे, क्या विचार वाला? अवलू लेवा वाला, मारूद जुवा वाला, स्वार्थी स्वभाव मानसने क्यारे सवलू समझवा देतो नथी, अहंकारी स्वभाव मानसने क्यारे सवलू समझवा देतो नथी, अप उलट में नहीं है भय कबू, सवलू समझवामा कोई भयज न थी, उलट में भय है अपार, आउलू लेवामा केटलो बदो भय चे बोलो, उलट सुगम इहां लगत है, आउलू समझवू, ए आ दुनियामा कदा सारू लागे, कान क्या वा अउगूनिया मानसो, टिका करनारा मा थोड़ा बुद्धी साली वधारे देखाई, एम लागे आतो जो केकलो चकोर चे जो भलबलान पकड़ी पाड़े, कोई थी डरतो न थी, कोई थी दबातो न थी, गम्मे तेने कई सके छे, अउगून ग्राही मानस घणी वार आ दुनियामा वधारे डायो देखाई, वधा तेमा छेवते अपार दुख रईयो जह, आलोक औने परलोक बन्ने स्थले स्वली समझन मां महान सुख रईयो dy, आलोक औने परलोक, बन्ने जग्याए स्वलु समझवामा सुख जह, तमारो संसार छे, परिवार छे, बराबर, यहां पतीपत निई होई, क्यार क्वढ़ बुल्वाचालोनु थाई ना थाई सद्गुरु गपाड़ांद स्वमी बेठा हाता सभाभराणी हादी यह मैं कागल लखुआ तो एकले स्वामी जोयू सांतानंद स्वामी नामना एक संथ स्वामीना सेवक हता खुब सारा गुणियल संथ आवदा सादुना जीवनना चरित्रों क्यारेक आपड़े वाचवा जेवा चे संथानंद स्वामीने बोलैवा स्वामी आयवाप पत्र लखायवो स्वामी पासे स्वामी के लाव जी अजी तो स्वामी जोयोपन नहीं और फाड़ी नाग्यों स्वामी के आ बराबर नती अक्सर के रहा फरी लखो आखी सभामा फरी वार कागल लखे 2 वार नई, 3 वार नई, 4-4 वार स्वमिय कागल फाड़ी नागे हो आक्षो लखावे, अने पाछो फाड़ी नागे कई जिग्याए? सभामा संतन स्वमिना चहरानी रेखापन बदली नी अने त्यारे गुपलंद स्वमि एतला बदा राजी थे या स्वमि एम बोल्या, हरी चरित्र चिन्तामणी मा रुगनात चरण दासजी स्वमि आ सब्दो लख्या छे कया सब्दो, सद्गुरु गोपलांद स्वमि एम बोल्या, साधु, हवे तमने अमारमा हेद छे साचु सुम बोल्या केंडी जो इतर केंडी लावी आपया, कपड़ा जो इतर कपड़ा लावी आपया, फोन जो इतर फोन लावी आपया गाड़ी लावी आपी बाईग जो ओई तर बाईग चस्मा जो चस्मा बदो लावी आपी अने हेद थाई हेद क्यों एक स्वार्थ क्यों आजनी दुनिया के वी नवानू वक्षत तमें मानस नुझ साचिवो होई नववाणू वार एने ज्यारे ज्यारे जेजे जेवु जेवु मागी होई कि दोई बद दुझ कईरू होई एक कजवार जो ना कईरू हो के ना मायनू के नीच्छा पुरी ना थाई एले खलास मैं तमने वाद करी हतीन लगन नक्की थिया बोलो अने रिंग आपी आपड़ारी भगत ना दिकराए रिंग आपी एक एक ओछा आजार डोलर नी बराबर रींग आपी एकले एंगेजमेंट थाई गेला आव कैंसल थिया क्यां एक्सप्यक्टेड आतला हजार डोलर नीमने रींग आपी होत एवी मारी एक्सप्यक्टेशन थे तो पेला धड़ा कें पूरू करदी दुलो आमेरिकानी सत्यवातों करूजू लगन थे आई शाराम सरे गाडी लेवरावी मौंगू घर लेवरावी और अच्छानक पत्तिनी जोग गई पत्तिनी लेवत मेड़ो अवे तो घरमा तकलिप पड़े ने पत्तिनी सुगितु गम्मेत याजी पईसाल वा तारू कां ये मारी जवाबदारी ने विचारो आजनी दुन्या प्रेम मा जिवे छे के स्वार्थमा आज मुटो सवाल जे आलोक मा के परलोक मा सुखी थवा माटे आज रस्तो जे कैयो रस्तो साचो प्रेम सवली समझान बरावर सदभाव वालू वरतन सांतानंद स्वामी ने चार वार कागल फाड़ी नाख्यो तो पन जराय मनमा संकोच न थयो इना चेहरा नी रेखापन न फरी एतला माटे आपड़े घणिवार कईये छे ने वढ़े तो पन वांधो न आवे त्यारे समझुक हेत साचो आजे तो कसु बोलवा जे उच क्या छे चेह अपरा लोया धम्मा जुवा मले हां अरीसबध आपना आष्वेम श्युक औरी ब्वगतो शनीवारे संतो एरातना त्रन वाग्या सुदी सेवा चालू रकावी त्रन वाग्या सुदी गम्यत यारे गम्यत यूवा नो लोया धम्मा तो आपDे गजबनी वाद छे आ कल युग मा आउँ वातारण कदा जुवाजनों मले आ बद्धो प्रभाव स्रीजी महारत प्रगट छे मुटा पुरुस पुझ्जिपात गुरुदेव जेवा संत ये प्रगट छे यानि लिध्या सक्क्या छे बाके आउँ ना थाई आउँ वातारण न थाई बाके अरीजबाई ने पूछो अमारी जोड़ी विच्रण में आवेची केवा केवा अनुभो थाई चरीजबाई हैं अमारी हामे जगडो करेच बराबरनो हैं अमना एक मंदिर मातो जामी केवी जामी हैं आपने लागेका अमना तलवार खेत चेक्षू खरे खर आतो बदू अमार अनुभो बू केता नसी यहम थे क्या जगडो नी वातो केवी बराबर न थी मुख्यवा मागू छो मंदिर होसे पन आ सास्त्रो नहीं होई आवा संतो द्वरा कथा वारता नहीं थती होई और आ सवली समझन नहीं आवी होई ने तो मंदिरो थी कल्यान नथी खाली वातो करवा थी पन कल्यान नथी थवानू आपनी पासे महरात छे, महरात प्रत्यनों प्रेम छे, ए महरात ने समझावयाँ सद्गूरु पुझ्यपात गुरुदेव छे, एनी वातो मा आपने विश्वास छे, एटले आ बद्दु दिव्य देखाई छे, सवली समझ अमेरिकानी सत्य घटन आखो अमेरिका जाने प्रेशिडेंट क्लिंटन येना वाइफ हिलेरी क्लिंटन येवो इतिहास छे अमिने वाइब पुस्तक पन लखायो छे अखो अमेरिका लगबग जाने छे हिलेरी एना पत्ती ने रोज मारती क्लिंटन प्रेशिडेंट थया त्यार पची पन मारती यहनो मारे प्रेसिडेंट क्लिंटन प्रेम थी खाता तेनु गाड़ू 40 जो अत्यार हो दिया है अबर मार खाओ यह नथी क्या तो पने कर्म मार लख्यो यह तो अरिस भाई छुटको छे यह बाबु का का ठाकोर जी नत्की कर्यों काने मार खाओ रहा हो छे तो पछी इले तम्हें बदा घरे चालू ना करता कोई घरे चालू ना करता हूं केवा यह मागूँ छू कि एकअट जिग्याइ सववली समझन होई तो मुट्टा मुट्टा विस्फोड थाई छे यह अटकी जाई अन्य जो सवली सम्जन तुटी यहमा बेई पक्से जो सवली सम्जन गई तो अकस्मात सिवाई भी जो कोई उद्धार न थी हरीकु भजेना जोई सोहे सुलेट समझ महां हवे महराज बात करेचे सवली सम्जन ये सुखने आपनारी चे सवली सम्जन मां एकलो लाभज छे सवली सम्जन मां एकलो फाइदोच छे सवली सम्जन आलोक मां तो सुखापे छे परलोक मां पाण सुखापे छे बद्धी बाबत मां पन सवली सम्जन पन गणा बदा प्रकार में संसार मा रेता होई तो बद्दा लगबग सवली समझन राखीनेत ब्याशता होई अपना एक हरी भगत बहु सारा सत्संगी भगत यानि ना घरवान एटला बदा जगडा था एटला बदा जगडा थाए गुरुजी एक वार रमुज मा की दू भगत आतला जगडा था था फईराग नसी था तो तरसुक ए खबर गुरुजी गमे तेम तो गरम-गरम भाकरी तो खबरावे चेना कई समझना गमे तेम तो गरम-गरम भाकरी जमाडे चेना सुरत मा एक अरी भगत अमे बहु नाना हता सत्य घटना रात्रे भागी न आउतार या घरे बहु मुटो जगडो थेलो स्वामी आवे तो मंदीर मा थी क्याई जवूद न थी संतो राजी थिया चालो एक भगत आयवा मंदीर मा आम संसार छोडीन एक घणू छे बहु वर्सो पेला निवाद आमे तो हाव नाना ना त्यारे जोईलो आ अन ये भगत ने आवेला जोईन संतो राजी थियान भगत मंदीर मा रही गया ने सवारे वेला संतो सोध्य पन भगत क्याई मले नहीं खबर पड़ी भगत तो घरे पमोची गया पूची उबई तमने आटलो बदू वाईराग थियो तोन तमे तो केता अवे नू मोडू जोवनो थिया अवे बस स्वामी तमारी जोड़े जरेवुचे हवार ना पुरमट भगी गया अरे स्वामी मारे चानू व्यसन मने हरीकु भजना जोई सोहे सुलट समझ महा प्रगट प्रमान ही सोई धर्मत नय समर्थ अते सवली समझन घणी चे परंतु येमा पन परमेश्वरनु बजन करवू ते ज स्रेष्थ सवली समझन चे ते परमेश्वर धर्मना पुत्र प्रगट प्रमान चे अती Tong समर्थ चे आउज समझ वू ये-िये श्रेष्थ सम जन चे. परमेश्वर सिवाई ना अन्यने भजवा, तेतो अत्यंत अवडो मार्ग छे भगवान सिवाई बिजी जग्याई हेत करवू भगवान सिवाई बिजी जग्याई बंधावू भगवान सिवाई बिजी जग्याई आसत्त थवू भगवान सिवाई बिजी जग्याई अप्यक्सा राखवी आ बद्धी वस्तु दुखदा आति सुखहित करनो सत संगा तामिन रखनो रति कु संगा हरिबिन ओर मनो रत जेता सो सब कु संग जानन तेता अति सुखहित करनो सत संगा सत संग अति सुखह करना रो छे अने अति हित करना रो छे सांबल जो सुखमा अने हितमा बउत पफावत छे मानस सुखने इच्छे छे आ मानसनी अवली समझन छे सुख करता अनन्त गणू हित महान होई छे पण मूलु भुद स्वार्थी एवो मान सुखवी, सूख सुधी विचारी सके छे, आगल हीत सुधी विचारी नथी सकतो, नानो बालक, यहने टिवी जोवादो, यहने सुखावे, मजावे, प्राबर गे, यहने गमेतें फरवादो, रखडवादो, तेने मजावे, यह फरे सुख छे, पणि माईनू हीत खरू, आके नातो क्यो, तमार नानो मोक्स छे, यहने केंडी बहु भावे, पणि तमें केंडी खावादो, तो यहने सुख लागे, पणि माईनू हीत खरू, दात खराब थाई, सुगर बोडी माँ केटली बदी जाई, यह भविश्यवान उक सुख सान करनारी, यहनों सुभाव उचिडियो बने सुगर थी बराब, यहने गमे छे, यह करवा दोछोई सूख छे, आने गमे छे नथी करवा देता, यहमा इनू घणिवार हीत छे, पणि ए बालक पोतानो हीत पोते विचारी सके, विचारी सके, बालक करता पण आपने बुढ़ावो, यहना करता पण वधारे स्वार्थी बनी गया होये छे, बालक ने तो घरिवार पराने तमे समझावी सको, धाग दम की थी समझावी सको, पण मोट्टो मानस, एतलो बधो, पोतानी विचार धारमा एतलो बधो जोडने रूटु बनी गयो होये छे, एक क्या कुसंग अथ्यन सुखकारी ने हितकारी छे, तेमा रतिभार पन कुसंग राखवो नहीं, भगवान सिवाईना जेतला मनोरत करवा ते बधाने कुसंग जानवो, अमन आपणे वाद सामबली हो तिने, सुभ संकल्पसो, सत संग जानो, असुभ संकल्पसो, कुसंग प्रमान कितली सरस्वान सवली समझन मा स्रेष्ट मा स्रेष्ट समझन एटली सत्संग करवो भगवान ने भजवा कि सत्संग एटली सुभ संकलपत थता हो यने कोई प्रत्य द्वेस न होई कोई प्रत्य ने अनादर न होई कोई प्रत्य ने अभाव न होई कोई प्रत्याने गुणान होई जेना जितला सूब संकल्प होई ते बदाने सत्संग जानवो अने असूब संकल्प होई तेने कुसंग जानवो जेवू रदेमा रहतू होई तेवू बाहर रहेवो अंतरमाने बाहरमा कोई भेद राखो नहीं जो इमारत पाक्की करवानी होई तो तेमा अत्यान्त मेहनत करवी जोये ते पाक्की इमारत न्काम एक दिवस मा पुरू थाई नहीं चणाईली इमारत कदी नक्सामा होती नथी है नक्सो दोर्वो जुदिवाद छे अनि एई इमारत चणवी जुदिवाद छे आपड़े अत्यारे लोया धाम केटलो अद भूत मंदीरनों कारिया चाली रही हो छे एक केटलू मोटू मंदीर छे आपड़े कल्पना करी सक्के इना फाउंडेशन मा पाया मा एक लाख थेली सिमेट खाली जवाणों छे बिजी बदी वस्तु जुदि केटलो अरिस भै आपड़े कल्पना करी सक्के वड़तालनू मंदीर वाद थाई चेने नव लाक इटो पाया मा गई छे इपायो तो देखातोर नथी इपायो तो कोई जोयोर नथी वाला भगतो केवा ए मागू छो महराजेम कहे छे सारी इमारत चन्वी होई ने एक दिवसमा काम पूरू न थाई आजे लोयाधाम मंदीर गुरुजिनो संकलप चे सारा मा सारू आखा गुजरातम अध्भूत बनावुछे आखा संपरदैमा बे नमून कारिय करवुछे येनु सिल्प कारिय, येनु कोतरणी नू कारिय, ये मंदीर नी रचना नू कारिय एकलू अधभूत करवुछे गुरुजी जात्ते देखरे करी रहा छे, खुब सुन्दर कारिय चाली रहा छे, अने आपना लोयाधम परिवाना, अमेरिकाना, केनेडाना, लंडनना, इंडि सार्थ, सारी सेवानी सर्वानी बद्धूत जोयेने, पना बद्धा सुभग समन्वे अत्यारे भेगा थया छे, लोयाधमा, अने लोयाधमनू मंदीर अती दिव्य निर्बान पामिरेयो छे, आपने जानी रया छे, थोड़ा दिवसमा नवी एक्टिविटी मंदीर नू का तो बुवान्दो ना आवे, पन पची महल बनावा होई तो, इमारत ने सर्वस्रेष्ट बनावे, पची तेमा विविद प्रकारना चित्र करवा मा आवेलो, येमा पाचो बिजो खर्चो थाई, छता ते इमारत ना उपर बे मोटा भई रया छे, आतलू कर्या पची पन, केटले सवार सांज साउधानिती तेनी संभाल राखवी जोईए, हमना में इंडिया गया, रोज सवारे, वेल्ली सवारे, धांगतराती पधारला पुझ्य रामकृष्ण दास्जी स्वामी सभा करता, स्वामी ये जागरुती उपर, भगवान्नो भक्त अखंड जागतो हो क्यों होई, जागरुत होई, स्वामी ये बहुत सरस्द्रिष्टान तैपू, खेतर, खेतरमा, खेडूत, खेतरमा दाना नाखी दे, तो दाना उग्ये ने, दाना नाखवा जरूरी इचे, पन दाना नाख्या पची पूरू नथी थतु, पची बिजु काम करूँ पड़े कईु काम, पानी नाखवान। पानी ना नाखे तो, दाना नाख्या पची बिजु काम करूँ पड़े पानी नाखवान। पानी नाखे, ये तला थी पती नसी जतू, पानी नाखे, पन खातर न नाखे, ध्यान न राखे तो, दाना नाख्या पछी, पानी नाख्यू, पानी नाख्या पछी, खातर नाख्यू, खातर नाख्या पछी, आसपास नू बिजु गांस मोटू थसे, निंदामन करवू, निंदामन कर्या पछी, माउजद करवी, सतत जागतो ने जागतो, सतत जागतो ने जागतो, तो पाक आत ये जागतों ने जागतों रेईने येने जहात पाक लागे छे इतला माते गुजराती नी कहवत छे सामान ये कहवत उंगताने और जागताने पाड़ी हम जोचन तमें ये वी कहवत छे उंगताने पाड़ और जागताने पाड़ी देशी भासानी या केवत केवा ये मागे छे जाग्रूत जे होई ने येने सारू फळ प्राप्त थाई थाई ने थाई वचनाम रुत्मा महाराज येम कहे आ गाफलाई जे रहे छेन अंतह कर्णमा के सव थी मोटी मुमुक्सुनी भूल छे याने लिध्या बधी उपाधिस आई थे महाराज येँकेहवा मागेच्या सस्वंनी इमारत पन आपणी सारी करिवी होसेатыbnे तुनी संबाल लेवी पड़से केवे संबालल लेवा ये महाराज वाद करेछे इमारत जार्यक करिव होई ।ैसे येवीने त्यसी जो सारी पड़ेच पछी उम्मर धाई त्यारे रक्षन करवू जोई ये तेनु जतन करिया शिवाई तेवी ने तेव इमारत रहे नहीं कातो इमारत मा आग लागे तो तेनो नास थाई कातो लुनो लागे तो तेनो नास थाई येम सत्संग पन इमारत जेवो छे माटे मनमा हम्मेशा तपास करता रहवु कुसंग ते सत्संग रूप इमारत नो नाश करनारी आग छे ते प्रसिद्रीती देख्यामा आवे छे माटे सत्संग कर्या पछी पन कोई कुसंग लागी न जाए अंतर नो कुसंग बाहर नो कुसंग के सत्संग नो कुसंग कोईक जिग्याची जो कुसंग आवी जसे तो आवी सरस्मजानी इमारत त्यार करीचे पन बलीने खाख थाई जसे अवे सत्संग रुपी इमारत ने साचवा माटे सूं करवू महरत सरस्वाद करेचे जेने स्रीहरीनो अतिसे खप होई तेने ते देख्यामा आवेचे आवात ने कोण देखी सके छे समझी सके छे खप वाड़ो होई ते सत्संगना मारगे स्रद्धामा जे मोडप थवी ते लूनो लागयों कहवाई इमारत ने खलास करना रा बे तत्व जे का आग लागे तो इमारत खलास थाई जाई अने का लूनो लागे तो इमारत खलास थाई आग लागे तो बद्दा ने देखाई एनि कोई दवा करे पन लूनो लागे तो एक कोई ने देखाई ने इमारत उब्वे उब्वेवी नेवी होई खलास थे जाई अमेरिकानी सत्य घटना अमेरिकामा एतिहासिक जाड हत एतिहासि अन्य आ एतिहासिक जाड ने परियट को जोनारा फर्वावाडा लोको जुहा माटे आऊता एक दिवस सवारे अचानक आतलू वर्सो थी घणा वर्सो बसो त्रणसो चार्सो वर्स करता जुनूगा आउँ एतिहासिक जाड अचानक आखु धरासाई पड़ी गईू कोई ववाज ववाजडू ने कोई आंधीतु फान ने अन्य पड़ी गईू येना उपर खुब रिसर्च थायू कि आँ बसो चार्सो वर्समा केटला मुटा वावाजडा केटला मुटा टोर्नाडो केटला मुटा हरीकेन केटलू बुदू आवी गईू छता जाड पड़ीू नै अन्य आजे कोई पन प्रकार्नी उपाधी विना उपद्रव विना अन्य जाड पड़ी जयू पची खबर पड़ी जाडना मुळुमा उधही लागी गई हती येटलो मुळिया खवाई गया आता येटले कोई उपद्रव नोता छता अपन आख्याकू जाड पड़ी गईू एमा सत्संग मा घणा बदा जीवो केवी रिते पड़ी जाई छे कुसंग लागे छे बाहर नो ये केवो छे अगनी जेवो बाहर नो कुसंग देखाई जाई आमना आ भगत मंदीर आउता न थिया है आमना आ भगत पिला नी बाजुम बव बहे छे आमना आ भगत क्यारक क्यारक मोठामकर क्येक व्यासन करता हूँ लागे छे जहिवो આ કયો કુસં બહારનો કુસં કોઈક ને દેખાય કોઈક ટોકે કોઈક બચાવે સતસંગ રૂપી ઇમારત બહારના કુસંગ થી અગણી ની જેં બળી જાય પણેમાં ઠારનારા બચાવનારા ઘણા બદાવી જાએ પણ બીજો ખત્રો સતસંગ રૂપી ઇમારત ને લુણાનો છે ઉધહી નો છે દેખાતો પણ નથી કોય અરી બગત્વે મંદીમાં બેસ્તો ને સરદ્દા ઓછી થેગે ખબર પડે ખાપ ઓછો થેગે ખબર પડે પડે પણ ક્યારે હ પકડાયી છે અને પકડાયે ત્યાં સુદી માદો ઘણુ સ્ટેજ આગળવધી ગયું હોઈ પછી માનસ બોનસ માં આઓ છુ અંદરનો કુસંગ છેન આઓ છે સ્રધધામાં મોળપ્ સું કેછે મહારાજ સ્રધધા ઓછી થાય તેની જીતીએ પ્રકરણમાં આખ્ખુ પ્રકરણ સ્રિજી મહરાજે રામાનંદ સ્વમી ધમાગયા ત્યાર પછી ઉપદેશાય પુરું છે સહણ કરવા માટેની સમજણ પૂરવકની તયારી એટલે સરદધા સું સહણ કરવા માટેની સમજણ સાથેની તયારી એટલે સરદધા સમજી ને સામેથી આપણે સીવકાય તમે જોબે જાઓ સરદધા રાખો જોબ ચાલે નકર ચાલે નકર ચાલે બાં સતસંગમાં પણે એવું છે સરદધા હોયને ને સરદધા હો વીસવાસ હોય ને સરદધા હોય ને સરદધા હોય ને ને બદધા ગુણની પ્રાપ્તી થાય તો આપણને થોડોન ખ્પ પડેક ના પડે અમેરિકના વીજા લેવા જવાજ લઇનમાં ભૂરે હોય તો બોલો મૂદી સાભે લઇનમાં ભરેજ એક ને રઈ ક્યા કોઈ દાદા ગીરી કરે આમે પેલ્લી વાર વિજા લેવા ગ્યાં ત્યામે જોલે ઉદરસ્ય એક કોઈ રાજકારની વિજા લેવા આવઈલ પેલ મૂટી લઇન એને વિજા ના પડે એવા રડે ત્યાં ફાઈલ નીચે પચાળી પણ ચાલે ખરુએ નો કર્સો ગરત છેતલે મંદીરે પણ આપણ આવેચે શુકાં ઓ તી કઠણ છે અંક્યનું વચનામરુત ચોવિશમું પણ અમને રાથ્યનો સ્વાર્થ છે કાયું સ્ભ્દ વાયું પેરો મહારાજે એકદમ લોકીક સ્ભ્દ છે સ્વાર્થ આ સ્વાર્થને તમે સમ્જો ખપને તમે સમ્જો ગરદને તમે સમ્જો વચના મૃત અંત્યનુ પેલ્લુ મહારાજ કે ચોર નિર્દઈ છે નિષ્ઠોર છે માની રાખે કાપી નાખે બધ્દુ છે અને ચોથી વસ્તુ સરદ્ધા સરદ્ધા કારે જાગે સમજણ પૂર્વક શહન કરવાની તયારી સમજણ પૂર્વક સહન કરી સકીએ થોડી સાંળી સકીએ મબાની હાંબલે બીલ ગેટ સાંબલે કેં હેને ભગવાને એટ્લુવુદો સદગુણ માત્ર ની માં સરધા છે આ સરધા નુજ બીજા સંદર બનું નામ ખપ ગરજ કેશારત છે એટલે મહારાજ જમુણ નો ભહે દિલે માં લાવ્યા કરવો પડે સતસંગ ને સુદરરાખવા માટે લક્ચોરાશના દુખનો વિચાર દ્રડથા થી વારમવાર કરવો જોયે લક્ચોરા સે દૂખ કો દરડ કરે વિચાર વાર વાર મનન કરે પ્રલે ચાર આ બદા વિચાર કરે ને તો સૂથાય ખ્પ જાગે ખ્પ જાગે તો સૂથાય સાધા જાગે સાધા જાગે તો સૂથાય આ મારી ખુટતી બાબત મને ત્યાથી મળશે ત્યાં મારે જુકી ને પણ નમી ને પણ મારુ કામ સાધી લેવુ ને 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 નામ સાધા થેગે વાત યાક સમજાની સાધાવે મામાં આજે સતસંગમાં બધું છે ચારબાત વિચારે નિત તદાકાર મનહોઈ ચારવાત વિચારવાતી સર્ધાવે ખપાવે તે ચાર વાત કઈ વાત જંમમરણ ની વાત આ ગળાવી ને જંપુરી ની વાત લખ ચોરાશે ની વાત અને ચાર પ્રકારન માહરાજે દાયા એવી કરીક ઈ જંમનું દુખ કોને યાદ નથી આ મોટી મુસિબત છે રઈ એક વાત કઈ મરણનું યાનો ચમરબંધી જીવુ હોય મૃત્યુના ટાઇમેના રદેમાં વઈરાગ્ય પ્રગ્ટે છે પ્રગ્ટે છે ને કેવી રિતે કાપે આપણે જોઈદ નો સક્કીય જમુપુરી માં શુંછે આના કરતા હજાર ગણુ ખરાબ છે આતો કઈનથી એટલુ ખરાબ જમુપુરી માં છે કેવી રિતે પસુઓ ને મારે છે આપણે તો જોઈ ના સક્કી હેતો માણસને પણે પેતે મારે છે આતં વાદ યહું કરે છે એના કરતા ખરાબ માણસને મારે છે કેવી રીતે રીબાય રીબાય ને મારે છે ત્યારે આપણને થાય આ જમ્પૂરી સોંચે આ જમ્પૂરી લખ છોરાશી આ હમજ વેના કરતા ઘરી છે યે આજે આપણે માણસ છીએ ગમ્મ્ય વાત આગરીના કરીલીએ ખાઈ પીં ઇટ પગવાલી માંસે માનવી નવી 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 માકરી આલખ છોરાશી અને ચાર પ્રકારનો પ્રલઈ કયારે સુંથાઈ કોઈ ને ખબર છે ડેથ અન્સરટેની સટેન આજે પેલા ભઈ ગયા આહાહ જતારેયા તો એક દિવસ મારો પાણ વારો પાઉસે જાગી જાઈ સોનાના રથમાં ફરનારા કપિલ વાસ્તુનામની નગરી સુદ્દનનામના રાજા એનો પુત્ર ક્યો અને એ સીદ્દાર્ત ફરવા નિકળો છે એક દ્રસ્ચ્યને જોયું સવ્યાતરા નિકળી ખહબર છેને સારથી ને પૂચ્યું આ સું છે ભાઈ આ સું છે કેમ બદા માનસો ચાલે છે ઉદાસ્થથઈ ને સું થયું છે આપડા ગામના આ ભાય ફલાના ભાય મરી ગયા છે એટલે આ સુતા છે ને મરી ગયા છે તે ઉભા કેમ એ કેમ સુતા છેન બીજા બજા કેમ સિધારતને મૃતી એટલે શુતા છે કેમ એકેમ ચાલતા નથી ભાય મરી ગયા મરી ગયા આવો સરસ મનુસ્યનો દે એને સળગવી દેવાનો આ ભાય એક દિવસ બધ્ધા ને આજ રસ્તે જવાનું જે નાન્ય પંથા વિધ્યતે યનાયા આજ માર્ગ છે ઉદાસ થે ગેઓ મારે પણ એક દિવસ આવીરીકે સુઈ જવાનું મર પડે છે તુવો ત્યારે ભલે યુવાન છે ચાડ્તુ લોઈ છે તારી યુવાની છે એક દિવસા બધ્ધુ જતુરે છે આને જતોરે જો મરીજ જવાનું છે રાજ્ય ભોગ્વે ને આ સમરુધી ભોગ્વે ને તો કઈ એવું કરીલા ઉક મરું નો પડે ખબર છે ને મરુત્ય ઉપર વિજે મેળાવા માટે એતલા માટે તો કેવાઈ છે કે જાગી જાને બુ કેત્દુ છે આત્લી લાતો ખાઈએ છે આત્લુ ચારે બાજુ આપણે જોઈરીય આછે આતંકવાદ જોઈરીય આછે કરીને નિત્ય વિચારી જોઈએ એકાગ્ર તા થયાવીના સત્સંગનો ખપ ઉપજતો આ વિચારે તો ખપ જાગે સતંગન પુણ્ય ઉદાય થયું ત્યારે આપણને શ્રીહરી મળયા છે આવાપ ભાવના પદ સવમીએ ગાયા ઇતી શ્રી જે આમે સંતો આતી કાલે બેલી સવારે